Hello my all dear friends, welcome back to our channel मेरे हिसाब से थम्नेल को देखकर आप यहां आए हैं इसलिए मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि जैसे आपने थम्नेल में कोशन्स देखा बिल्कुल उसी तरह रोचक प्रशन आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं जो आपके हर एक प्रतियोगिता परिक्षा में काम आएंगे तो आए बिना देरी की वीडियो को शुरू करते हैं कोशन नम्बो बन, संसार की पहली नोट किस देश में बनी थी क्या आप बता सकते हैं? ओप्शन A. अमेरिका, B. भारत, C. चाइना, D. जपान इसका सही जवाब होगा, ओप्शन C. संसार की पहली नोट चीन में बनी थी कोशन नम्बो टू, सबसे ज़्यादा किस देश में जील पाई जाती है? आईए ओप्शन देख लेते हैं A. जपान, B. भारत, C. कनाडा, D. चीन वीडियो को पॉस करके आप आराम से सोच सकते हैं, तो इसका सही जवाब होगा, ओप्शन C. कनाडा यहाँ सबसे ज़्यादा जीले पाई जाती है कोशन नम्बो ट्री, च्विंगम चबाने से कौन सी बिमारी ठीक होती है? आपके आप्शन्स है, A. कैंसर, B. पीलिया, C. शुगर, D. यादाश यादाश मतलब भूलने की बिमारी, तो इसका सही जवाब भी आप्शन D होगा च्विंगम चबाने से यादाश ठीक रहती है Q4. विश्व की किस नदी में पानी हमेशा गर्म रहता है? आप्शन A. Amazon, B. नील, C. राइन, D. ब्रम पुत्र तो देखिए इसका सही जवाब होगा आप्शन B. नील नदी एक ऐसी नदी है जिसका पानी हमेशा गर्म रहता है Q5. मनुष्व के खून में कौन सा धातू पाया जाता है? आप्शन A. लोहा, B. सोना, C. चान्दी, D. तामबा तो इसका सही जवाब होगा आप्शन A. लोहा एक ऐसा धातू है जो मनुष्व के खून में पाया जाता है Q6. भारत में पहली बार जनता कर्फ्यू कब लगा था? ये तो आपको जरूर याद होगा आईए ओप्शन देखते हैं A. 22 मार्च 2020, B. 23 मार्च 2021, C. 25 मार्च 2019, D. 20 मार्च 2020 सही जवाब है ओप्शन A. 22 मार्च 2020 को भारत में पहली बार जनता कर्फ्यू लगा था Q7. ये बताए कि उल्लू अपना सिर कितने डिग्री तक गुमा सकता है? आईए ओप्शन देख लेते हैं A. 180 डिग्री, B. 270 डिग्री, C. 300 डिग्री, D. 360 डिग्री तो इसको सही जवाब है ओप्शन B. 270 डिग्री उल्लू अपने सिर को गुमा सकता है Q8. अंतरिक्ष में सूर्य किस रंग का दिखाई देता है? क्या आप बता सकते हैं? आईए मैं आपको ओप्शन देती हूँ A. काला, B. लाल, C. सफेद, D. पीला तो इसको सही जवाब होगा ओप्शन C. सफेद, अंतरिक्ष में सूर्य सफेद रंग का दिखाई देता है Q9. भारत के किस राज्य में दो गंटे पहले सूर्य निकलता है? Q10. अब आपको ये बताना है कि 10 रुपय का सिक्का बनाने में कितना का खर्चा आता है? Q10. इसको सही उत्तर होगा ओप्शन C. तीन रुपय में 10 रुपय का सिक्का बनता है यानि कि 10 रुपय के सिक्के को बनने में मात्र तीन रुपय का खर्चा आता है? I hope you all are enjoy the video. तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं. We will meet soon in the next video. Q10. इसको सही रुपय में 10 रुपय का खर्चा आता है